C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये है अध्याय आठ, राशियों की तुलना। पृष्ठ संख्या 125 से लेकर पृष्ठ संख्या 144 तक। आइए सुनते हैं अध्याय आठ, राशियों की तुलना। पृष्ठ संख्या 125 आठ दशमलव एक, अनुपात एवं प्रतिशत का स्मरण। हम जानते हैं कि अनुपात का अर्थ है दो मात्राओं की तुलना करना। एक टोकरी में दो प्रकार के फल हैं। मान लीजिए इनमें 20 सेब और 5 संतरे हैं। तो संतरों की संख्या का सेबों की संख्या से अनुपात बराबर है पाँच अनुपात बीस। यह तुलना भिन्नों की सहायता से पाँच बटा बीस बराबर है एक बटा चार के रूप में भी की जा सकती है। संतरों की संख्या सेबों की संख्या का एक बटा चार है। अनुपात के रूप में यह एक अनुपात चार है और इसे चार की तुलना में एक है पढ़ा जाता है। अथवा संतरों की तुलना में सेबों की संख्या बराबर है बीस बटा पाँच बराबर है चार बटा एक, जिसका अर्थ है कि संतरों की तुलना में सेबों की संख्या चार गुना है। यह तुलना प्रतिशत के उपयोग से भी की जा सकती है। 25 फलों में पाँच संतरे हैं, इसलिए संतरों का प्रतिशत पाँच बटा पच्चीस गुणा चार बटा चार बराबर है बीस बटा सौ बराबर है बीस प्रतिशत। हर को सौ बनाया गया है अथवा ऐकिक विधि से 25 फलों में संतरों की संख्या पाँच है, इसलिए सौ फलों में संतरों की संख्या बराबर है पाँच बटा पच्चीस गुणा सौ बराबर है बीस प्रतिशत। क्योंकि टोकरी में केवल सेब और संतरे हैं, इसलिए सेबों का प्रतिशत जमा संतरों का प्रतिशत बराबर है सौ अथवा सेबों का प्रतिशत जमा बीस बराबर है सौ अथवा सेबों का प्रतिशत बराबर है सौ घटा बीस बराबर है अस्सी। अतः टोकरी में बीस प्रतिशत संतरे और अस्सी प्रतिशत सेब हैं।
उदाहरण एक, किसी विद्यालय में कक्षा सात के लिए पिकनिक की योजना बनाई जा रही है। विद्यार्थियों की कुल संख्या का 60 प्रतिशत लड़कियाँ हैं और इनकी संख्या 18 है। पिकनिक का स्थान विद्यालय से 55 किलोमीटर दूर है और परिवहन कंपनी 12 रुपये प्रति किलोमीटर की दर से किराया लेती है। अल्पाहार यानी जलपान का कुल खर्च चार हजार दो सौ अस्सी रुपये होगा। पृष्ठ संख्या 126 क्या आप बता सकते हैं? एक, कक्षा में लड़कियों की संख्या का लड़कों की संख्या से अनुपात। दो, यदि दो अध्यापक भी कक्षा के साथ पिकनिक पर जा रहे हैं तो प्रति व्यक्ति खर्च। तीन, यदि उनका पहला स्टॉप विद्यालय से 22 किलोमीटर की दूरी पर है तो वह 55 किलोमीटर की दूरी का कितने प्रतिशत है? कितने प्रतिशत दूरी तय करना शेष है? हल, लड़कियों की संख्या का लड़कों की संख्या से अनुपात ज्ञात करने के लिए आशिमा और जॉन ने निम्नलिखित विधियाँ प्रयोग की। उन्हें लड़कों की संख्या और कुल विद्यार्थियों की संख्या जानने की आवश्यकता थी। आशिमा ने निम्नलिखित विधि का उपयोग किया। मान लीजिए कुल विद्यार्थियों की संख्या x है, जिसमें 60 प्रतिशत लड़कियाँ हैं। 60 बटा सौ गुणा x बराबर है 18, अर्थात x बराबर है 18 गुणा सौ बटा साठ बराबर है 30। विद्यार्थियों की कुल संख्या बराबर है 30। जॉन ने एक एक विधि का उपयोग किया। 100 विद्यार्थियों में से 60 लड़कियाँ हैं, इसलिए 100 बटा साठ विद्यार्थियों में एक लड़की है, इसलिए कितने विद्यार्थियों में 18 लड़कियाँ होंगी? विद्यार्थियों की संख्या बराबर है 100 बटा साठ गुणा अट्ठारह बराबर है 30, इसलिए लड़कों की संख्या बराबर है 30 घटा अट्ठारह बराबर है 12। अतः लड़कियों की संख्या का लड़कों की संख्या से 18 अनुपात 12 अथवा 18 बटा बारह बराबर है तीन बटा दो का अनुपात है। तीन बटा दो को तीन अनुपात दो के रूप में लिखा जा सकता है और दो की तुलना में तीन पढ़ा जाता है।
दो, प्रति व्यक्ति खर्च ज्ञात करने के लिए यातायात खर्च बराबर है दोनों तरफ़ की दूरी गुणा दर बराबर है कोष्ठक में पचपन गुणा दो गुणा बारह रुपए बराबर है एक सौ दस गुणा बारह बराबर है एक हज़ार तीन सौ बीस रुपए। कुल खर्च बराबर है अल्पाहार खर्च जमा यातायात खर्च बराबर है चार हज़ार दो सौ अस्सी रुपए जमा एक हज़ार तीन सौ बीस रुपए बराबर है छप्पन सौ रुपए। कुल व्यक्ति बराबर है अट्ठारह लड़कियाँ जमा बारह लड़के जमा दो अध्यापक बराबर है बत्तीस व्यक्ति। आशिमा और जॉन ने प्रति व्यक्ति खर्च ज्ञात करने के लिए ऐकिक विधि का उपयोग किया। बत्तीस व्यक्तियों के लिए खर्च किए जाने वाली राशि छप्पन सौ रुपये होगी। इसलिए एक व्यक्ति के लिए खर्च की जाने वाली राशि बराबर है छप्पन सौ रुपये बटा बत्तीस बराबर है एक सौ पचहत्तर रुपये। पृष्ठ संख्या एक सौ सत्ताईस, तीन। प्रथम स्टॉप की दूरी बराबर है 22 किलोमीटर। दूरी का प्रतिशत ज्ञात करने के लिए आशिमा ने यह विधि उपयोग की। 22 बटा पचपन बराबर है 22 बटा पचपन गुणा सौ बटा सौ बराबर है 40 प्रतिशत। वह अनुपात को सौ बटा सौ बराबर है एक से गुणा कर रही है और प्रतिशत में बदल रही है। जॉन ने एक एक विधि उपयोग की। 55 किलोमीटर में से 22 किलोमीटर दूरी तय की जा चुकी है। एक किलोमीटर में से 22 बटा पचपन किलोमीटर दूरी तय की गई है। 100 किलोमीटर में से 22 बटा पचपन गुणा 100 किलोमीटर दूरी तय की गई है, अर्थात 40 प्रतिशत दूरी तय की गई है। दोनों का उत्तर एक जैसा पाया गया और उनका उत्तर इस प्रकार है। रुकने वाले स्थान की विद्यालय से दूरी कुल तय की जाने वाली दूरी का 40 प्रतिशत था, इसलिए तय की जाने वाली शेष दूरी का प्रतिशत बराबर है 100 प्रतिशत घटा 40 प्रतिशत बराबर है 60 प्रतिशत। प्रयास कीजिए। एक प्राथमिक विद्यालय में अभिभावकों से पूछा गया कि वे अपने बच्चों के गृह कार्य में सहायता करने के लिए प्रतिदिन कितने घंटे व्यतीत करते हैं।
नब्बे अभिभावकों ने एक बटा दो घंटे से एक एक बटा दो घंटे तक सहायता की। जितने समय के लिए अभिभावकों ने अपने बच्चों की सहायता करना बताया, उसके अनुसार अभिभावकों का वितरण संलग्न आकृति में दिखाया गया है, जो इस प्रकार है। 20 प्रतिशत ने प्रतिदिन एक एक बटा दो घंटे से अधिक सहायता की। 30 प्रतिशत ने एक बटा दो घंटे से एक एक बटा दो घंटे तक सहायता की। 50 प्रतिशत ने बिल्कुल सहायता नहीं की। इसके आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक, कितने अभिभावकों का सर्वे किया गया? दो, कितने अभिभावकों ने कहा कि उन्होंने सहायता नहीं की? तीन, कितने अभिभावकों ने कहा कि उन्होंने एक एक बटा दो घंटे से अधिक सहायता की? यहाँ पर एक वृत्त बना है जो दर्शाता है कि 50 प्रतिशत ने बिल्कुल सहायता नहीं की 20 प्रतिशत ने एक एक बटा दो घंटे से अधिक सहायता की और 30 प्रतिशत ने आधे घंटे से एक एक बटा दो घंटे तक सहायता की। प्रश्नावली आठ दशमलव एक, निम्नलिखित का अनुपात ज्ञात कीजिए। ए, एक साइकिल की 15 किलोमीटर प्रति घंटे की गति का एक स्कूटर की 30 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से। बी, पाँच मीटर का 10 किलोमीटर से। सी, 50 पैसे का पाँच रुपए से। दो, निम्नलिखित अनुपातों को प्रतिशत में परिवर्तित कीजिए। ए, तीन अनुपात चार, बी, दो अनुपात तीन। तीन, पच्चीस विद्यार्थियों में से बहत्तर प्रतिशत विद्यार्थी गणित में रुचि रखते हैं। कितने प्रतिशत विद्यार्थी गणित में रुचि नहीं रखते हैं? चार, एक फुटबॉल टीम ने कुल जितने मैच खेले उनमें से दस में जीत हासिल की। यदि उनकी जीत का प्रतिशत 40 था तो उस टीम ने कुल कितने मैच खेले? पृष्ठ संख्या 128। पाँच, यदि चमेली के पास अपने धन का 75 प्रतिशत खर्च करने के बाद 600 रुपए बचे तो ज्ञात कीजिए कि उसके पास शुरू में कितने रुपए थे।
छह, यदि किसी शहर में 60 प्रतिशत व्यक्ति क्रिकेट पसंद करते हैं 30 प्रतिशत फुटबॉल पसंद करते हैं और शेष अन्य खेल पसंद करते हैं तो ज्ञात कीजिए कि कितने प्रतिशत व्यक्ति अन्य खेल पसंद करते हैं। यदि कुल व्यक्ति 50 लाख हैं तो प्रत्येक प्रकार के खेल को पसंद करने वाले व्यक्तियों की यथार्थ संख्या ज्ञात कीजिए। आठ दशमलव दो, वृद्धि प्रतिशत अथवा ह्रास यानी कमी प्रतिशत ज्ञात करना। हमें अपने दैनिक जीवन में प्रायः निम्नलिखित प्रकार की सूचनाएँ मिलती हैं। एक, अंकित मूल्य पर 25 प्रतिशत की कमी। दो, पेट्रोल के मूल्य में 10 प्रतिशत वृद्धि। आइए कुछ ऐसे उदाहरणों पर विचार करते हैं। उदाहरण दो, पिछले वर्ष एक स्कूटर का मूल्य चौंतीस हजार रुपये था। इस वर्ष इसके मूल्य में 20 प्रतिशत की वृद्धि हो गई। स्कूटर का नया मूल्य क्या है? हल, अनीता ने कहा कि वह सर्वप्रथम मूल्य में वृद्धि ज्ञात करेगी, जो कि चौंतीस हजार रुपये का 20 प्रतिशत है, और तब स्कूटर का नया मूल्य ज्ञात करेगी। चौंतीस हजार रुपये का 20 प्रतिशत बराबर है रुपये बीस बटा सौ गुणा रुपये चौंतीस हजार बराबर है छह हजार आठ सौ रुपये। नया मूल्य बराबर है पुराना मूल्य जमा वृद्धि बराबर है चौंतीस हजार रुपये जमा छह हजार आठ सौ रुपये बराबर है चालीस हजार आठ सौ रुपये। अथवा सुनीता ने ऐकिक विधि का उपयोग किया। 20 प्रतिशत वृद्धि का अर्थ है कि सौ रुपये वृद्धि के पश्चात एक सौ बीस रुपये हो जाते हैं, इसलिए चौंतीस हजार रुपये बढ़कर कितना हो जाएँगे? वृद्धि के पश्चात मूल्य बराबर है बीस बटा सौ रुपये गुणा चौंतीस हजार रुपये बराबर है चालीस हजार आठ सौ रुपये। इसी प्रकार मूल्य में ह्रास प्रतिशत से यथार्थ ह्रास ज्ञात कर और इसे वास्तविक मूल्य में से घटाने पर नया मूल्य होगा। मान लीजिए बिक्री में वृद्धि करने के लिए स्कूटर का मूल्य पाँच प्रतिशत घटा दिया गया, तब आइए स्कूटर का मूल्य ज्ञात करते हैं।
स्कूटर का मूल्य बराबर है चौंतीस हजार रुपये। मूल्य में कमी बराबर है चौंतीस हजार रुपये का पाँच प्रतिशत बराबर है पाँच बटा सौ गुणा चौंतीस हजार रुपये बराबर है एक हजार सात सौ रुपये। नया मूल्य बराबर है पुराना मूल्य घटा मूल्य में ह्रास बराबर है चौंतीस हजार रुपये घटा सत्रह सौ रुपये बराबर है बत्तीस हजार तीन सौ रुपये। हम इसे इस अध्याय के अगले अनुभाग में भी उपयोग करेंगे। आठ दशमलव तीन बट्टा ज्ञात करना। किसी वस्तु के अंकित मूल्य में दी जाने वाली छूट को बट्टा कहते हैं। यह सामान्यतः ग्राहकों को खरीदारी के लिए आकर्षित करने के लिए अथवा सामान की बिक्री में वृद्धि करने के लिए दिया जाता है। आप अंकित मूल्य में से विक्रय मूल्य को घटाकर बट्टा ज्ञात कर सकते हैं। इसलिए बट्टा बराबर है अंकित मूल्य घटा विक्रय मूल्य। पृष्ठ संख्या एक सौ उनतीस, उदाहरण तीन, आठ सौ चालीस रुपये अंकित मूल्य वाली एक वस्तु सात सौ चौदह रुपये में बेची जाती है। बट्टा और बट्टा प्रतिशत कितना है? हल, बट्टा बराबर है अंकित मूल्य घटा विक्रय मूल्य बराबर है आठ सौ चालीस रुपये घटा सात सौ चौदह रुपये बराबर है एक सौ छब्बीस रुपये। क्योंकि बट्टा अंकित मूल्य पर है, इसलिए हमें अंकित मूल्य को आधार मानना पड़ेगा। आठ सौ चालीस रुपये अंकित मूल्य पर एक सौ छब्बीस रुपये बट्टा है तो सौ रुपये अंकित मूल्य पर कितना बट्टा होगा? बट्टा बराबर है एक सौ छब्बीस बटा आठ सौ चालीस गुणा सौ प्रतिशत बराबर है पंद्रह प्रतिशत। यदि बट्टा प्रतिशत दिया हुआ है तो आप बट्टा भी ज्ञात कर सकते हैं। उदाहरण चार, एक फ्रॉक का सूची मूल्य दो सौ बीस रुपये है। सेल में बीस प्रतिशत बट्टे की घोषणा की जाती है। इस फ्रॉक पर बट्टे की राशि क्या है और इसका विक्रय मूल्य क्या है? यहाँ पर एक फ्रॉक का चित्र बना हुआ है। फ्रॉक का मूल्य दो सौ बीस रुपये है। इस पर बीस प्रतिशत की छूट है।
हल, अंकित मूल्य और सूची मूल्य समान होते हैं। 20 प्रतिशत बट्टे का अर्थ है कि सौ रुपये अंकित मूल्य पर 20 रुपये बट्टा है। एक विधि से एक रुपये पर 20 बटा सौ रुपये का बट्टा होगा। 220 रुपये पर बट्टा बराबर है 20 बटा सौ गुणा 220 रुपये बराबर है चौवालीस रुपये। विक्रय मूल्य बराबर है 220 रुपये घटा चौवालीस रुपये अथवा एक सौ छिहत्तर रुपये। रिहाना ने इस समस्या को इस प्रकार हल किया। 20 प्रतिशत बट्टे का अर्थ है कि 100 रुपये अंकित मूल्य पर 20 रुपये का बट्टा है, अतः विक्रय मूल्य 80 रुपये है। ऐकिक विधि के उपयोग से जब अंकित मूल्य 100 रुपये है तो विक्रय मूल्य बराबर है 80 रुपये। जब अंकित मूल्य एक रुपये है तो विक्रय मूल्य बराबर है 80 बटा सौ रुपये। अतः जब अंकित मूल्य 220 रुपये है तो विक्रय मूल्य बराबर है 80 बटा सौ गुणा दो सौ बीस रुपये बराबर है एक सौ छिहत्तर रुपये। यहाँ पर एक लड़की का चित्र बना है जो कह रही है, यद्यपि बट्टा ज्ञात किए बिना भी मैं सीधे विक्रय मूल्य ज्ञात कर सकती हूँ। प्रयास कीजिए। एक एक दुकान 20 प्रतिशत बट्टा देती है। निम्नलिखित में से प्रत्येक का विक्रय मूल्य क्या होगा? ए, एक सौ बीस रुपए मूल्य वाली एक पोशाक। बी, साढ़े सात सौ रुपए अंकित मूल्य वाले एक जोड़ी जूते। सी, ढाई सौ रुपए अंकित मूल्य वाला एक थैला। पृष्ठ संख्या 130 दो, पंद्रह हजार रुपए अंकित मूल्य वाली एक मेज चौदह हजार चार सौ रुपए में उपलब्ध है। बट्टा और बट्टा प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तीन, एक अलमारी पाँच प्रतिशत बट्टे पर पाँच हजार दो सौ पच्चीस रुपए में बेची जाती है। अलमारी का अंकित मूल्य ज्ञात कीजिए। आठ दशमलव तीन दशमलव एक प्रतिशत में आकलन। एक दुकान पर आपका बिल पाँच सौ सतहत्तर दशमलव आठ शून्य रुपये है और दुकानदार पंद्रह प्रतिशत बट्टा भी प्रदान करता है। आप भुगतान की जाने वाली राशि का आकलन कैसे करेंगे? एक, बिल को पाँच सौ सतहत्तर दशमलव आठ शून्य रुपये की निकटतम दिहाई में पूर्णांकित कीजिए, अर्थात 580 रुपये। दो, इसका 10 प्रतिशत ज्ञात कीजिए, अर्थात 10 बटा सौ गुणा पाँच सौ अस्सी रुपये बराबर है अट्ठावन रुपये। तीन, इसका आधा लीजिए, अर्थात एक बटा दो गुणा अट्ठावन बराबर है उनतीस रुपये।
चार, दो और तीन की राशियों को जोड़िए। जोड़ने पर सतासी रुपए प्राप्त होते हैं, इसलिए आप अपने बिल की राशि को सतासी रुपए अथवा पचासी रुपए कम कर सकते हैं। इस प्रकार बिल की राशि का सन्निकट मान चार सौ पचानवे रुपए होगा। एक, इसी बिल राशि का 20 प्रतिशत बट्टे से आकलन करने का प्रयास कीजिए। दो, तीन सौ पचहत्तर रुपए का पंद्रह प्रतिशत ज्ञात करने का प्रयास कीजिए। आठ दशमलव चार, खरीद और बिक्री से संबंधित मूल्य, लाभ एवं हानि। यहाँ पर एक लड़की कह रही है, विद्यालय मेले के लिए मैं एक भाग्यशाली डिप यानी कूपन स्टॉल लगाने जा रही हूँ। एक भाग्यशाली डिप के लिए मैं दस रुपए वसूलूँगी, लेकिन मैं देने के लिए ऐसी वस्तुएँ खरीदूँगी जिनकी कीमत पाँच रुपए है। एक लड़का इसे जवाब देता है, इस प्रकार आप सौ प्रतिशत लाभ कमा रही हैं। लड़की कहती है, मैं उस उपहार को लपेटने के लिए तीन रुपए कागज और टेप पर खर्च करूँगी। इस प्रकार मेरा खर्च है आठ रुपए। जिस प्रकार मुझे दो रुपए का लाभ मिलता है, जो कि दो बटा आठ गुणा सौ प्रतिशत बराबर है पच्चीस प्रतिशत। एक अध्यापिका कहती है, कभी-कभी जब एक वस्तु खरीदी जाती है तो खरीदते समय अथवा बेचने से पहले कुछ अतिरिक्त धन भी खर्च किया जाता है। यह खर्च क्रय मूल्य में जोड़ा जाता है। ये खर्चे कभी-कभी ऊपरी खर्चे कहलाते हैं। इनमें ऐसे खर्चे शामिल हो सकते हैं जैसे कि मरम्मत पर, श्रमिकों पर, परिवहन पर खर्च की गई राशि इत्यादि। आठ दशमलव चार दशमलव एक क्रय मूल्य या विक्रय मूल्य, लाभ प्रतिशत या हानि प्रतिशत ज्ञात करना। उदाहरण पाँच, सोहन ने एक पुराना रेफ्रिजरेटर पच्चीस सौ रुपये में खरीदा। उसने पाँच सौ रुपये उसकी मरम्मत पर खर्च किए और तीन हजार तीन सौ रुपये में बेच दिया। उसका लाभ अथवा हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए। हल, क्रय मूल्य यानी सीपी बराबर है पच्चीस सौ रुपये जमा पाँच सौ रुपये बराबर है तीन हजार रुपये। क्रय मूल्य ज्ञात करने के लिए ऊपरी खर्चे जोड़ देते हैं।
पृष्ठ संख्या 131 विक्रय मूल्य यानी एसपी बराबर है तीन हज़ार तीन सौ रुपये। जैसा कि विक्रय मूल्य बड़ा है क्रय मूल्य से, उसे तीन हज़ार तीन सौ रुपये घटा तीन हज़ार रुपये बराबर है तीन सौ रुपये का लाभ हुआ। इस प्रकार तीन हज़ार रुपये पर उसे तीन सौ रुपये का लाभ हुआ। सौ रुपये पर उसे कितना लाभ होगा? सौ रुपये पर लाभ बराबर है तीन सौ बटा तीन हज़ार गुणा सौ प्रतिशत बराबर है तीस बटा तीन प्रतिशत बराबर है दस प्रतिशत। लाभ प्रतिशत यानी पी प्रतिशत बराबर है लाभ बटा क्रय मूल्य गुणा सौ। प्रयास कीजिए। एक, यदि लाभ की दर पाँच प्रतिशत है तो निम्नलिखित का विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। ए, सात सौ रुपये की एक साइकिल जिस पर ऊपरी खर्च पचास रुपये है। बी, एक हज़ार एक सौ पचास रुपये में खरीदा गया एक घास काटने का यंत्र जिस पर पचास रुपये परिवहन व्यय के रूप में खर्च किए गए हैं। सी, पाँच सौ साठ रुपये में खरीदा गया एक पंखा जिस पर चालीस रुपये मरम्मत के लिए खर्च किए गए हैं। उदाहरण छह, एक दुकानदार ने 200 बल्ब 10 रुपये प्रति बल्ब की दर से खरीदे। उनमें पाँच बल्ब खराब थे और उन्हें फेंकना पड़ा। शेष बल्बों को 12 रुपए प्रति बल्ब की दर से बेचा गया। लाभ अथवा हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए। हल 200 बल्बों का क्रय मूल्य बराबर है 200 गुणा दस रुपए बराबर है 2000 रुपए। पाँच बल्ब खराब थे, इसलिए बचे हुए बल्बों की संख्या बराबर है 200 घटा पाँच बराबर है एक सौ पचानवे। इनको बारह रुपए प्रति बल्ब की दर से बेचा गया। एक सौ पचानवे बल्बों का विक्रय मूल्य बराबर है एक सौ पचानवे गुणा बारह रुपए बराबर है दो हज़ार तीन सौ चालीस रुपए। यहाँ विक्रय मूल्य बड़ा है क्रय मूल्य से, यानी SP is greater than CP इसलिए स्पष्टतः उसे लाभ हुआ था। लाभ बराबर है दो हज़ार तीन सौ चालीस रुपए घटा दो हज़ार रुपए बराबर है तीन सौ चालीस रुपए। दो हज़ार रुपए पर तीन सौ चालीस रुपए का लाभ हुआ तो सौ रुपए पर कितने रुपए का लाभ होगा? प्रतिशत लाभ बराबर है तीन सौ चालीस बटा दो हज़ार गुणा सौ बराबर है सत्रह प्रतिशत। यहाँ पर एक बल्ब का चित्र बना है। यह लिखा है कि बल्ब का क्रय मूल्य दस रुपये है और विक्रय मूल्य बीस रुपए है।
उदाहरण सात, मीनू ने दो पंखे बारह सौ रुपये प्रति पंखे की दर से खरीदे। उसने एक पंखे को पाँच प्रतिशत हानि से और दूसरे पंखे को दस प्रतिशत लाभ से बेचा। प्रत्येक पंखे का विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। कुल लाभ अथवा हानि भी ज्ञात कीजिए। हल, प्रत्येक पंखे का क्रय मूल्य बराबर है बारह सौ रुपये। एक पंखा पाँच प्रतिशत हानि से बेचा जाता है। इसका अर्थ यह है कि यदि क्रय मूल्य सौ रुपये है तो विक्रय मूल्य पचानवे रुपये है। इसलिए जब क्रय मूल्य बारह सौ रुपये है, तब विक्रय मूल्य बराबर है पचानवे बटा सौ गुणा बारह सौ रुपये बराबर है एक हजार एक सौ चालीस रुपये। दूसरा पंखा दस प्रतिशत लाभ से बेचा गया। इसका अर्थ यह है कि यदि क्रय मूल्य सौ रुपये है तो विक्रय मूल्य एक सौ दस रुपये है। पृष्ठ संख्या 132। इसलिए जब क्रय मूल्य बारह सौ रुपये है, तब विक्रय मूल्य बराबर है एक सौ दस बटा सौ गुणा बारह सौ रुपये बराबर है तेरह सौ बीस रुपये। अध्यापिका पूछती है, कुल मिलाकर लाभ हुआ अथवा हानि? लड़की जवाब देती है, यह जानने के लिए कि कुल मिलाकर लाभ हुआ अथवा हानि, हमें संयुक्त क्रय मूल्य एवं संयुक्त विक्रय मूल्य ज्ञात करने की आवश्यकता है। कुल क्रय मूल्य बराबर है बारह सौ रुपये जमा बारह सौ रुपये बराबर है चौबीस सौ रुपये। कुल विक्रय मूल्य बराबर है एक हजार एक सौ चालीस रुपये जमा एक हजार तीन सौ बीस रुपये बराबर है दो हजार चार सौ साठ रुपये। क्योंकि कुल विक्रय मूल्य बड़ा है कुल क्रय मूल्य से, इसलिए दो हजार चार सौ साठ रुपये घटा दो हजार चार सौ रुपये अर्थात साठ रुपये का लाभ हुआ। प्रयास कीजिए। एक, एक दुकानदार ने दो टेलीविजन सेट दस हजार रुपये प्रति सेट की दर से खरीदे। उसने एक को दस प्रतिशत हानि से और दूसरे को दस प्रतिशत लाभ से बेच दिया। ज्ञात कीजिए कि कुल मिलाकर उसे इस सौदे में लाभ हुआ अथवा हानि। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक शानू मुक्सीम, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा।
निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.